बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम apple cinnamon French toast bake बनाएंगे। उसके लिए मैंने एक एप्पल लिया है, हाफ कप मैंने ब्राउन शुगर ली है, वनीला एक्स्ट्रा हाफ टी स्पून लेंगे, सिनेमन हाफ टी स्पून लेंगे, दूध मैंने एक कप लिया है, थ्री मैंने एग लिए हैं, सिक्स पीस मैंने ब्रेड के लिए हैं। अब मैं ब्रेड को काट लूँगी इस तरह से, बाकी भी मैं इसी तरह से काट लूँगी। ब्रेड मैंने काट ली है। अब मैं एप्पल को काटूंगी। आपकी अपनी मर्जी है, एप्पल आपका छिलका आप उतारना चाहते हैं उतार ले, नहीं उतारना चाहते तो ना उतारे। मैं इसका छिलका उतार के फिर काटूंगी। अब मैं इसके छोटे छोटे पीस काट लूँगी इस तरह। एप्पल को मैंने काट लिया है। अब मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। अब मैं इसमें हाफ कप शुगर डालूंगी, ब्राउन शुगर। इसको मिक्स करूंगी। इसको मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब मैं दूध लूँगी, हाफ टी स्पून में cinnamon लूँगी, इसको मैं मिक्स कर लूँगी। Vanilla extra half teaspoon, three egg इसमें डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। इसको इसके ऊपर से इस तरह पोर कर दूँगी। अब मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। अब इस मैं बेकिंग ट्रे में इसको डाल दूँगी। इसको मैं पैंतालीस मिनट के लिए एक सौ अस्सी डिग्री पे ओवन में रखूँगी। अगर आपके पास ओवन नहीं है तो आप पान में भी इसको बना सकते हैं। पान में थोड़ा सा ऑयल डाल के फिर इस इस मिक्सचर को पान में डाल दें। तीन से चार मिनट के लिए एक साइड से पकाएं, फिर उसको पलट के दूसरी साइड से भी तीन से चार मिनट के लिए पकाएं, कवर करके ऊपर ऊपर से। अब मैं इसको एक सौ अस्सी डिग्री पे रखूँगी पैंतालीस मिनट के लिए। पैंतालीस मिनट हो चुके हैं, अब मैं इसको निकालूंगी। मेरी apple cinnamon French toast ready bake ready है। मेरी recipe अच्छी लगे मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें। दुआओं में याद रखिए। बहुत सारी दुआओं के साथ अल्लाह हाफ़िज़।